हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको बताएंगे क्या आप भी एक बीएमएस करने की सोच रहे हैं, चाहे आपने बीएमएस कोर्स में एडमिशन ले लिया है। बीएमएस, बीएचएमएस और बीयूएमएस के बारे में काफ़ी सारे बच्चे पूछते हैं, सर हमें बताइए कि हमें कब से Hospital join करना चाहिए, क्या हमारी सैलरी होगी स्टार्टिंग, और हमें सीखना चाहिए क्या नहीं सीखना चाहिए ड्यूरिंग दी our course. तो अब बात आती है सबसे पहले कि इसके बेनिफिट क्या हैं Hospital join करने के और नहीं करने के। सबसे मेन बात आती है आपकी स्टडी डिस्टर्ब होंगी या नहीं होंगी। सबसे बड़ी बात आती है सर हमारी नाइन से लेके फोर बजे तक तो क्लासेस रहती हैं, इसके बाद हमें थक जाते हैं, एग्जॉस्टेड हो जाते हैं, और जो क्लास में पढ़ाया होता है उसको भी हमें पढ़ना होता है, याद करना होता है, और पहले दो साल तो सब्जेक्ट को समझने में ही लग जाते हैं, उसकी गहराई तक जानने में, और पहले साल के पेपर में काफ़ी सारे बच्चों की सप्लीमेंट्री आती है। तो इस सिनेरियो के हिसाब से हम क्या करें, क्या हमें एक्सपीरियंस लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, कौन सा हमें लिए आगे जाके महत्वपूर्ण रहेगा और कौन सा हमें हेल्प करेगा। तो इसी के लिए दोस्तों ये पूरी वीडियो बनाई है, वीडियो को पूरा अच्छी तरह से देखिएगा। इसके बाद आपको पता लग जाएगा क्या आपके लिए एक Hospital join करना अच्छी बात रहती है क्या नहीं रहती है। क्योंकि काफ़ी सारे यूट्यूबर बोलते हैं Hospital join कीजिए, वहाँ पे आपको सीखने को मिलेगा, परंतु दोस्तों उसके पीछे की जो हार्श रियलिटी है वो आपको कोई नहीं बताएगा। तो इसको आराम से देखिएगा वीडियो को, और वीडियो ज़रूर अच्छी लगी दोस्तों तो लाइक ज़रूर करके जाना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि ऐसी इन्फॉर्मेशन आपको और कहीं नहीं मिलेगी, सिर्फ हमारे चैनल पे ही मिलेगी। सबसे पहली बात आती है इनके नुकसान क्या है। फ़ायदे तो सब आपको गिना देंगे कि आपकी आगे एक्सपीरियंस हो जाएगा, आपको आप पढ़ लेंगे, आपको पेशेंट फ्लो ज़्यादा मिलेगा, पेशेंट से कैसे डील करते हैं वो सब आपको पता लग जाएगा। पर इसके नुकसान क्या हैं, सबसे पहले आपकी स्टडी इफेक्ट होगी। आपने दोस्तों एक साल पढ़ा अच्छी तरह से, सेकंड ईयर से मान लीजिए, थर्ड ईयर से मान लीजिए आपने डिग्री कर रहे हैं, इसके बाद काफ़ी सारे बच्चे पूछते हैं सर हमारे एकदम से मार्क्स में गिरावट आ गई है, डाउनफॉल आ गया है एकदम से मार्क्स के अंदर, तो अब क्या करें। इससे उनके दो घाटे हैं। काफ़ी सारे बच्चे प्राइवेट कॉलेज से डिग्री करते हैं, बीएमएस करते हैं, बीएचएमएस करते हैं, उसके बाद भी वो फेल हो जाते हैं। ये दोस्तों हार्श रियलिटी है। आपने Hospital join किया, आप फेल हो गए हैं, आपके एकदम से मार्क्स कम आ रहे हैं। इसमें क्या बात हुआ आपके दोस्तों, कभी भी आप अपनी डिग्री का रेज्यूम लेके जाओगे डिग्री कंप्लीट करने के बाद, वो सबसे पहले आपकी नॉलेज तो चेक करेगा, पर कहीं ना कहीं वो आपकी दोस्तों मार्क्स भी देखेगा कि आपके कितने परसेंटाइल हैं, आपको उसके फील्ड के बारे में नॉलेज है क्या नहीं है। जैसे कि आपको पता है वो Hospital वाला आपसे सीधा ये नहीं पूछेगा कि आपने कहीं पे वर्क किया है क्या नहीं किया है। वो आपके पहले तो जाते ही आपके मार्क्स देखेगा, आपकी डिग्री देखेगा, प्रोविजनल डिग्री देखेगा। आपके पास बीएमएस करने के बाद भी एक टाइम एक ईयर का टाइम हो जाता है कि आपने इंटर्नशिप के दौरान सीख सकते हैं। अब सबसे अच्छा टाइम पीरियड क्या रहता है BAMS के बाद Hospital join करने का, वो आपको बताते हैं। अगर आपने दोस्तों अपने एकेडमिक्स को पूरा कर लिया है और आप अपनी एमडी या एमएस की प्रिपरेशन नहीं करना चाहते हैं, ध्यान से सुनिएगा, अगर आप एमडी या प्रिपरेशन एमएस की प्रिपरेशन नहीं करना चाहते हैं, सिर्फ BAMS कोर्स को लेके ही आप संतुष्ट हैं, BAMS करना चाहते हैं, प्लेन BAMS ही रहना चाहते हैं, तो इस सिनेरियो में मैं आपको सजेस्ट करूंगा साढ़े चार साल होते ही आपने दोस्तों Hospital join कर लेना है अपने इंटर्नशिप के दौरान। वहाँ पे आपको कुछ पैसे भी मिलेंगे। क्यों? पहले दूसरे साल में आपको पैसे नहीं मिलने वाले हैं। ये हार्श रियलिटी है कि पहले दूसरे साल के बच्चों को बिल्कुल ना के बराबर पैसे देते हैं Hospital वाले, दो से तीन हज़ार। आप छः छः घंटे काम करेंगे और आप पढ़ भी नहीं पाएंगे, आप परेशान हो जाएंगे। इसलिए हम आपको बोलते हैं बिल्कुल अवॉइड कीजिएगा पहले चार साल तो अपने पढ़ाई पे फोकस कीजिएगा, जितना आप सीखेंगे वही आपके लिए पैसा है। इसलिए हम आपको बोलते हैं Hospital पैसा आपके पास दोस्तों खुद चल के आएगा, आपको अच्छी अपॉर्चुनिटी लेके आएगा, पर आपके पास उसके लिए लायक तो बने, उसके लिए नॉलेज तो होनी चाहिए ना आपके पास। अब बात आती है सर, काफ़ी सारे बच्चे पूछ बोलते हैं, हमारे सीनियर्स बोलते हैं कि हमने ओट Hospital join किया, उसके बाद हमने जो पेशेंट्स की डीलिंग थी वो अच्छी तरह से करने लगी। पहले हमें वे ऑफ टॉकिंग नहीं आता था, पेशेंट के साथ कैसे बात करते हैं, कैसे बिहेव करते हैं वो नहीं पता था। परंतु जैसे जैसे हम Hospital join कर रहे हैं हमारा वो रीच बढ़ रही है पेशेंट के अंदर कि ये डॉक्टर है, ये डॉक्टर साहब अच्छी मेडिसिन देते हैं, अच्छी तरह से प्रिस्क्राइब करते हैं, एक ब्रांड नेम बन रहा है। पर ऐसा तो आपके पास बाद में भी हो सकता है ना कि आप ज़रूरी थोड़ी है आप अभी इंटर्नशिप भी नहीं कंप्लीट हुई, आपके पास डिग्री भी नहीं आई है और आप अभी से अपने मतलब Hospital join कर रहे हैं और कि कभी मतलब किसी पेशेंट को बाई चांस कहीं पे गलती से आपका दोस्तों गलत मेडिसिन चढ़ा दी। ऐसा होता है, आप सीखते हैं तो दोस्तों आपके साथ गलती भी होती है और अच्छाई भी होती है। अब मान लीजिए आपके साथ दोस्तों आपके आप हैं, एक पेशेंट को आप आईवी कैनुला लगा रहे हैं, इंजेक्शन लगा रहे हैं, आपको ये अच्छी तरह से तो आता नहीं है, आप सीखने गए हैं और आपने सीधा दोस्तों आईवी कैनुला उसको लगाया, आपसे लगा नहीं, दो तीन बार आपने ट्राई किया, पेशेंट को आ गया गुस्सा। अब वो भी बोलेगा कि आप कैसे डॉक्टर हैं और साथ में अच्छी तरह से Hospital स्टाफ को ज़रूर सुना के जाएगा। तो इस केस में क्या होगा, आपकी रेपुटेशन गिरेगी। आप सीख रहे थे परंतु आपको ये नहीं पता कि आपने कौन से पेशेंट के साथ सीखा है, क्योंकि जो पेशेंट आया है उसे तो आपका ये लगता है कि Hospital वालों ने आपको रखा है, आपको आता होगा। तो ऐसे ऐसे कभी-कभी गलत सिनेरियो भी उभर के आ जाते हैं, जिसके कारण दोस्तों आपकी एकदम से इज्जत गिर जाती है। और डॉक्टर की फील्ड ऐसी है, अगर आप इस लाइन में जाते हैं तो आपको एक अच्छा दोस्तों बिहेव करना पड़ेगा और आपके एक अच्छा ब्रांड बनना चाहिए आपके नाम का। अब बात आती है सर काफ़ी सारे आदमी बोलते हैं ऑपरेशन थिएटर वाले बीएमएस वाले डॉक्टर को कि ज़्यादा पैसे मिलते हैं, वो एक्सपीरियंस डॉक्टर होते हैं। तो एक्सपीरियंस ना आपका कब से काउंट किया जाता है? एक्सपीरियंस आपका बीएमएस की डिग्री कंप्लीट होगी ना उसके बाद ही काउंट किया जाएगा। क्योंकि कहीं पे भी आप रेज्यूम दिखाओगे ना, बोलेंगे हमने तो सेकेंड ईयर से Hospital join कर रखा था सर, हमें बता दीजिए आप पचास हज़ार रुपये देंगे क्या? कोई आपको नहीं देगा, ये हार्श रियलिटी है। वो बोलेगा सेकंड ईयर से ज्वाइन कर रखा था, बीएमएस कब की है आपने, क्या फ्री में ये फेक सर्टिफिकेट बना के लेके आए हो, क्या पढ़े हो क्या नहीं पढ़े हो? तो ये दोस्तों आपकी हार्श रियलिटी मैं ही आपको बताऊंगा, क्योंकि हमें पता है आजकल के फ्रेशर बच्चे आते हैं, उसे उनको पता नहीं होता है, वो ऐसे रिज्यूम देते हैं, हमसे बोलते हैं कि सर हम सेकंड ईयर से Hospital join कर रखा है, हमें बेसिक बेसिक नॉलेज पता है। तो आपका कुछ नहीं आएगा दोस्तों। छः महीने में जो आपकी इंटर्नशिप का दौरान है ना, छः महीने से एक साल में आप ये सारी चीज़ें अच्छी तरह से सीख सकते हो। पर मेन जो बात है, आपको अकेडमिक्स पे फोकस करना है। अभी ये Hospital वगैरह दोस्तों अपने कॉलेज के में भी जाके सीख सकते हो, क्योंकि पैसा कमाना दोस्तों मेडिकल फील्ड में इतना इंपॉर्टेंट नहीं है कि जितना आपको नॉलेज पाना है। अगर आपके पास दोस्तों नॉलेज है तो आपके पास पैसा है मेडिकल फील्ड में, ये आप अच्छी तरह से जान लीजिए। पैसा दोस्तों नॉलेज से ही आएगा, जितनी अच्छी नॉलेज रखेंगे उतना अच्छा दोस्तों आपके पास पैसा आएगा। ज़्यादा जल्दी मत कीजिए, मेडिकल कोर्स है, एक लंबा ड्यूरेशन है। आप दोस्तों अच्छी तरह से अच्छा डॉक्टर बनना चाहते हैं, साढ़े पाँच साल के बाद अपने तीन साल के लिए एम डी या एम एस को दीजिए। जहाँ भी आप ये सोचिएगा कि हाँ मैं अच्छा डॉक्टर बन गया हूँ, अब मैं अच्छी EARNING कमा पाऊँगा, क्योंकि दोस्तों प्रोफेशन एक मेडिकल वाला इतना अच्छा बेहतरीन है, उसमें आप पैसे की तो आपको कमी ही नहीं पड़ेगी अगर आपके पास नॉलेज है तो। इन बातों का दोस्तों बिल्कुल यकीन मानिएगा। जितने बच्चे दोस्तों ज़्यादा जल्दी पैसे की तरफ भाग रहे हैं आज के सिनेरियो को देख के कि सेकेंड ईयर से Hospital join कर लिया, साथ के साथ एकेडमिक्स भी मैनेज कर लिया, तो दोस्तों उसका रिजल्ट नहीं आएगा इतना। क्योंकि जब हम एक तीर से दो निशाने करते हैं तो दोस्तों दोनों निशाने असफल हो जाते हैं। ये आपने दोस्तों समझा होगा, आपने अपनी ज़िंदगी में परखा भी होगा। जब पढ़ना है तो सिर्फ पढ़ना है, नहीं पढ़ना तो दोस्तों आपके पास काफ़ी सारे मौके हैं, पैसे आप कहीं और से भी फील्ड से कमा सकते हैं। तो अगर दोस्तों आपके पास पेशेंस है तो इस मेडिकल फील्ड में एंट्री कीजिएगा। जब भी दोस्तों अपनी डिग्री कंप्लीट कीजिएगा, इंटर्नशिप के दौरान आप कॉलेज ज्वाइन कर सकते हैं, एक्सपीरियंस ले सकते हैं। उससे पहले मैं किसी बच्चे को रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप अपना प्रीसियस स्टडी का टाइम दोस्तों, अपनी कॉलेज लाइफ का टाइम Hospital में दें और वहाँ पे आपको कोई अर्निंग्स भी नहीं मिल रही है, और आप जो सीखेंगे तो दोस्तों वो आपको आराम से सीखा जा सकता है दोस्तों छः से एक साल के ड्यूरेशन के बीच में। अगर ये वीडियो अच्छा लगे दोस्तों तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, जिसके कारण हम ऐसी मोर इंटरेस्टिंग वीडियो बनाते रहें। और दूसरी बात यह है, अभी तक किसी भी बच्चों को कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है तो दोस्तों नीचे दिए गए इंस्टाग्राम के लिंक पर जरूर डीएम कीजिए। अभी आपके पास लास्ट चांस है, जो कि स्टेट वैकेंसी राउंड बाकी है डब्ल्यू ट्रिपल सी का, उसकी में आपकी सीट सिक्योर हो सकती है और काफ़ी सारे स्टेट के मॉप राउंड चल रहे हैं और आने वाले हैं, तो उसमें भी आपकी सीट सिक्योर करवा सकते हैं। तो अभी दोस्तों आपके पास चांस है, अभी दोस्तों मैसेज कीजिए इंस्टाग्राम पे जल्द ही। बाकी दोस्तों वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा ऐसी मोर इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए। Thanks for watching it.